Hey everyone, welcome back to the channel guys, you are watching Superbikes Classifieds So guys, अगर आप चैनल पर पहली बारी आ रहे हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन आ रहा है उसको प्लीज दबा दे, रेड कला का सब्सक्राइब का बटन होगा उसको दबाएंगे तो वो gray हो जाएगा और उसके बाद जो bell icon आता है उसको भी दबा दें ताकि आपको जो भी मेरी वीडियो होगी अगली उसकी notification आजाए सबसे पहले थमनेल देखके या टाइडल देखके आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज हम किस बारे में बात कर रहे है आज जो हम बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं स्कूटर के बारे में मैं आपको इस वीडियो में आज जो बताऊंगा वो almost 15 top scooters बताऊंगा with price, with this specification, जिससे आप लोगों को थोड़ा अंदाजा हो जाएगा कि यार हमें क्या चीज खरीदनी चाहिए choice आप लोगों किया गाइस मैं सिफ help कर सकता हूँ कि क्या market में नेया आ रहा है या क्या जो scooter है वो इस ताइम सबसे high level पर चल रहा है so guys वो सब चीज आप लोगों को अपने आप देखनी पड़ेगी मेरा first है आप लोगों को actual में content बताना कि ये ये scooters हैं, इनका इतना इतना price है और first number, second number, third number, fourth number पर ये चीज़े चल रही है हो सकता है जो चीज मैं first number पर दे रहा हूँ आपको वो चीज पसा ना है so it's your own personal choice और अगर मैं बात करूँ तो actual में सब आपके budget के उपर भी depend करता है कि आप actual में खरीदना क्या चाहते हैं so top 15 scooters guys so guys video start करते है आज का जो सबसे पहला scooter है that is the Honda Activa 5G अगर मैं इस scooter की बात करूँ first number पर आ रहा है इसका जो sale है वो बहुत जादा है बाकी scooters के मुकाबले इसका जो price पढ़ता है वो पढ़ता है almost 52,443 रूपीज से लेके 54,884 रूपीज इसमें आपको 109 cc का engine मिलता है जो की आपको power देता है 8.11 bhp की at 7,500 rpm पर so guys next option जो है हमारे पाद स्कूटर नमबर 2 है वो है TVS का Nitrox 125 अगर मैं स्कूटर की बात करूँ तो इसकी जो एक्शोरोम प्राइस है वो है 59,650 रूपीज का 125 cc का basically स्कूटर है जिसके अंदर हमें power मिलती है 9.5 bhp की 7,500 rpm पर self start, kick start दोनों मिलते हैं आपको इसके अंदर में काफी जादा अच्छा है अगर मैं इसके total weight की बात करूँ तो 116 kg का स्कूटर का weight है आज का जो 3rd number का स्कूटर है वो है Honda का Dio basically इसमें 3 variant आते है normal एक Dio आता है एक standard आता है और एक deluxe आता है Dio और standard जो है वो गई सेम ही है अगर deluxe की मैं बात करूँ तो standard का जो price है वो है 50,296 रूपीज का और अगर deluxe की मैं बात करूँ तो उसका price है 53,292 रूपीज का 109.19 cc का engine है basically इसका जिसके अंदर आपको power मिलती है 7.92 बीएच्पी की 7,000 रूपीज की अगर मैं बात करूँ तो दोनों scooter की जो average है वो almost 55 km per लीटर की है आज का जो हमारा third number का scooter है वो है Yama की तरफ से Yama का Fasino है basically इसकी add बहुत जादा Yama ने निकाली थी इसका जो price हमें पढ़ता है वो पढ़ता है 54,593 एक शोरूम का अगर मैं इसके engine specification की बात करूँ तो हमें जो इसका engine है वो मिलता है 113 cc का जो की हमें average देता है 66 km per लीटर की इसकी हमें power की बात करूँ तो 7.1 bhp का power मिलता है 7.5 रूपीम के उपर और अगर मैं इसके talk की बात करूँ तो हमें 8.1 nm का talk मिलता है 5000 rpm के उपर अज का जो 5th number का scooter है guys वो है TVS का Jupiter इसने काफी जादा आपका Honda Active उसको टक कर दी थी काफी जादा लोगों ने इस scooter को पसंद भी करा था इसके अंदर basically 3 model आते है guys एक आता है drum self and alloy जिसका price आपको पढ़ता है 50,566 रुपीज का एक आपको पढ़ता है ZX model जिसका price आपको पढ़ता है 53,514 रुपीज का और एक आपको पढ़ता है ZX disc basically इसमें disc brake मिलती है आपको साथ में जिसका price आपको पढ़ता है 55,566 रुपीज का तीनो की अगर मैं आवरेज की बात करूं तो आर्मोड 62 km पर लीटर की तीनो जो वेरियंट है वो आवरेज देते हैं 109.7 cc का आपको इंजन मिलता है ब्रेक्स अगर मैं बात करूं तो पहले जो दो वेरियंट है जेटेक्स और नॉरमल वाला उसमें आपको ड्रम-ड्रेक्स मिलती है जो जेटेक्स डिस्क है बेसिकली उसके अंदर आपको डिस्क बेक्स मिलती है पावर की अगर मैं बात करूं तो 7.99 बह्प आपको मिलता है सेवेंटी फाइवनड़ रपीम पर और अगर मैं talk की बात करूँ तो आपको जो इसमें talk मिलता है वो मिलता है 8NM का 500 RPM के उपर आज का जो हमारा 6 scooter है वो है Aprilia का RS 150 अगर मैं इस scooter की बात करूँ तो Aprilia की तरफ से scooter है और Aprilia आप जानते ही है Superbikes में बहुत ही जाता famous है इन्होंने scooter भी काफी जादा fast निकाला था इस relation में अगर मैं इसके price की बात करूँ तो almost 70,939 रुपी आपको एक्षोरूम price मिलता है इसका जिसके अंदर आपको engine capacity है basically 154.8 cc की अगर मैं mileage की बात करूँ तो इसमें आपको मिलता है 37.8 km per litre का mileage और power की बात करूँ तो 10.6 PS की BHP की power मिलती है आपको 6750 rpm के उपर अगर मैं इसके torque की बात करूँ तो आपको torque मिलता है इस पे 10.9 nm का जो की 5000 rpm पे आपको मिलता है आज का जो 7th अंबर का scooter आ रहा है guys वो है Suzuki के Axis 125 Suzuki की तरफ से scooter है जिसके अंदर हमें engine power मिलती है 125 cc की 124 cc की power मिलती है इसके अंदर भी 3 variant आते है guys एक आता है self and steel एक आता है disc और एक आता है CBS self and steel जो है उसका price आपको पढ़ता है 55,045 रुपीज का disc जो है वो आपको पढ़ता है 58,358 रुपीज का और CBS जो model है वो आपको पढ़ता है 58,980 रुपीज का Tino की अगर मैं average की बात करूँ तो guys average बहुत जादा अच्छी है इन scooters की 64 km per litre की average दे रहा है जो self and steel है जो disc की अगर मैं बात करूँ तो disc brake वाला जो है उसकी average थोड़ी सी कम हो जाती है और उसकी average आपको मिलती है almost 52 km per litre की power की अगर मैं बात करूँ तो आपको इसमें power जो मिलती है वो मिलती है 8.7 bhp की 7000 rpm के उपर और अगर मैं talk की बात करूँ तो इसमें आपको talk जो मिलता है वो मिलता है 10.2 nm का 5000 rpm के उपर अगर मैं स्कूटर की बात करूँ तो आपको 125 cc का इंजन मिलता है बेसिकली जिसकी average क्लीम करी जाती है almost 60 km per litre की दो वेरियंट आते हैं इसमें alloy drum भी आता है और डिस्क के साथ भी आता है price में भी difference है almost alloy drum के साथ जो है वो 59,441 का है और डिस्क के साथ जो है वो almost 61,890 रूपी का एक शोरूम अगर मैं स्कूटर की bike की बात करूँ तो almost आपको 8.63 bhp का power मिलता है 6,500 rpm के उपर और अगर मैं स्कूटर के talk की बात करूँ तो आपको 10.54 nm का talk मिलता है 5000 rpm के उपर इसकी जो top speed है guys वो है almost 84 km per hour की इक जो स्कूटर आ रहा है guys वो है Honda का Grazia अगर मैं स्कूटर की बात करूँ तो इसमें भी आपको 125cc का engine मिलता है जिसकी average claim करी जारी है almost 60 km per liter की इसमें भी basically 3 variant आते हैं एक आता है standard एक आता है alloy और एक आता है DLX तो standard variant जो है उसका cost आपको पढ़ता है 59,076 रूपीज का alloy variant जो है उसका cost काता है आपको 61,000 का and deluxe model जो है वो basically आपको cost करता है 63,448 रूपीज का drum brakes मिलती है आपको standard और alloy variant में और deluxe के अंदर आपको basically dust brakes मिलती है पावर की अगर मैं बात करूं तो 8.63 bhp का power मिलता है आपको पैंशच सो रूपीम के उपर और अगर मैं इस scooter की NM की बात करूं तो आपको 10.54 NM का टॉक मिलता है basically 5000 रूपीम के उपर top speed जो है इस scooter की वो है almost 90 km per R की और 0-60 अगर मैं बात करूं तो वो 9.03 seconds है तो आज का जो 10th scooter आ रहा है guys वो है hero का pleasure basically यह जो है scooter इसकी जो costing आती है वो आती है 46,100 रूपीज से लेके 48,100 तक 102 cc का scooter है guys जिसकी average जो claim करी जाती है वो करी जाती है 63 km per liter की अगर मैं इस scooter की power की बात करूं तो 7 bhp की power मिलती है आपको 7,000 rpm के उपर और अगर मैं इसके talk की बात करूं तो आपको इसके अंदर 8.1 nm का talk मिलता है 5000 rpm के उपर top speed जो claim करी जा रही है 77 km per R की So guys, ये थे मेरे आज के top scooters जो की मेरे हिसाब से काफी जादा अच्छे है इन्होंने market में काफी एक अपना रुतबा बना लिया है अगर आप लोग मुझसे पूछेंगे कि यार मेरा जो first choice रहेगा वो रहेगा Honda Activa 5G का new scooter है बहुत ही जादा अच्छा है अगर मैं average की बात करूं तो almost 60 plus की average है Speed wise भी better है तो scooter देखने में भी काफी जादा अच्छा लगता है बलकी scooter है तो चलाने में भी आपको एक stability मिलती है अगर मैं भगाने के बात करो हूँ कोई लोग scooter भगाने के लिए लेना चाते है और आपका budget almost 75,000 के करीब है तो आप जो Aprilia का SR basically model है आप उस scooter पे जा सकते हैं बहुत ही अच्छा scooter है guys वो बहुत ही quick है actual में इन सारे scooter से सबसे जादा quick scooter में से वो एक है काफी जादा उसने market भी capture कर लिए आज की वीडियो हम यहीं खतम करते हैं कैसी लगी आपको मेरी वीडियो नीचे comment section नीचे comment section में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करना मत भूलेगा friends के साथ share करें जो भी scooter खरीदना चाहते हैं उन लोगों को भी पता चलना चाहिए कि यह scooter market में available है और उनके पास यह choices है तो इन scooter में से जाके कोई एक scooter ले सकते हैं बाकी मैंने आप लोगों को बताई दिया है सब कोईबडा़ा है फिर आपके अपके बजट के ऊपर अकर आपको बजञट बजट पर इस हाथ चाले साथ हजार का उसार का साथ चाले साथ हजार का एक सुट जर के प्राइब समीडियो और दोशरों को खुश रहें तो उससे झाल झाल